Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं कचौड़ी चाट गेहूं के आटे से। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने दो कप के करीब गेहूं का आटा लिया है, जिसे मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया और हाथों को भी बहुत अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। कुकिंग करते समय हाथों को सबसे पहले ज़रूर साफ़ कर लीजिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम डालते हैं इसमें आधा चम्मच के करीब अजवाइन, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। टेस्ट के अकॉर्डिंग डालते हैं इसमें नमक और वन फोर्थ टी स्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बेकिंग सोडा, ताकि हमारी जो कचौड़ी है ना वो अच्छी तरह से फूल फूल कर तैयार हों। तो मिक्स कर लेते हैं इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से। बहुत ही टेस्टी हमारी ये इस तरह से कचौड़ी चाट बनकर तैयार होती है। फ्रेंड्स, एक मैंने पहले भी अपलोड की हुई है वीडियो, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया उस वीडियो पर, तो इस वीडियो पर भी आप प्यार अपना ज़रूर बनाए रखें और इस तरह से कचौड़ी चाट ज़रूर बनाएं। तो मैंने डाल दिया इसमें ऑयल मोइन के लिए, तो अच्छी तरह से मिक्स करते हैं इसे, क्योंकि हमें बनानी है खस्ता खस्ता कचौड़ी। तो वन फोर्थ कप के करीब इसमें मोइन जाएगा। तो मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से जब बाइंड होना स्टार्ट हो जाए हो जाए ना, तो समझ लीजिए हमारा जो ऑयल है ना इसमें बिल्कुल सही मात्रा में है। तो चलिए अब हम लगाते हैं इसका डो। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए हम इस इसे अच्छी तरह से सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करेंगे। जिस तरह से हम चपाती के लिए या पराठे के लिए तैयार करते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही डो लगा के हमें तैयार करना है। तो टाइट डो बिल्कुल मत लगाइएगा, सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना, तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो सेट करने के लिए आटा बिल्कुल तैयार है, तो थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं आटे के ऊपर ताकि सॉफ्ट रहे। तो इसे हम अब कवर करके रख देंगे साइड पर और इसे करने देंगे रेस्ट। तब तक हम तैयार करते हैं अपनी स्टफिंग। तो आलू लिए हैं मैंने चार से पाँच, बॉईल कर लिया अच्छी तरह से और इसे अच्छी तरह से मैश कर लिया है। तो अब हम डालेंगे इसमें वन फोर्थ टी स्पून साबुत जीरा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे। और ये है फ्रेंड्स रोस्ट किया हुआ धनिया, जिसे मैंने अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। तो डेढ़ से दो चम्मच आप इसमें ऐड कर दीजिएगा। अब डालते हैं इसमें हरी मिर्च कटी हुई। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग या जितना फ्लेवर आपको हरी मिर्च का पसंद है उसी के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। काफ़ी सारा डालेंगे हरा धनिया, बिल्कुल फ्रेश हरा धनिया। और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें सूखी कसूरी मेथी। तो धनिया भी हमने डाल दिया और कसूरी मेथी भी। तो ये वन फोर्थ टी स्पून मैंने डाल दिया है, थोड़ी सी तीखी है। लाल मिर्च का पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया है नमक। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर। और ये आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा है, ये है चाट मसाला। आधा चम्मच के करीब डालते हैं इसमें गरम मसाला। और वन फोर्थ टी स्पून मैंने लिया है ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर। तो हाथों से ही अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे।
जब तक आपस में सभी चीज़ें मिक्स ना हो जाएं। तो हमें इसे आलूओं को पकाने की ज़रूरत नहीं है, ऑयल में कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसी तरह से हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे और मज़ेदार कचौड़ी बनाकर तैयार करेंगे। तो सभी चीज़ें हो गई हैं मिक्स। तो अब हम इसके बनाते हैं छोटे-छोटे बॉल्स, ताकि स्टफ़ करने के लिए इजी रहे हमें। तो इक्वल बॉल्स बनाकर रख लेंगे, ना ज़्यादा छोटे ना ज़्यादा बड़े। ये देखिए इस तरह से। तो सभी बॉल्स मैं बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो लीजिए सभी बॉल्स तैयार हो चुके हैं। तो अब हम देखते हैं आटे का क्या हाल है। तो आटा काफ़ी रेस्ट कर चुका है, बहुत ही बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। ये देखिए आप देख ही रहे हैं। तो थोड़ा सा मसल लेते हैं इसे। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, टू पार्ट्स में इसे डिवाइड कर देते हैं और इसकी बनाएंगे लोइयाँ। ये लीजिए। तो जितनी बड़ी आपको कचौड़ी बनानी है ना, उसी के हिसाब से आप लोइयाँ तोड़िए इसकी और इसके पेड़े बना लीजिए। तो मैं छोटी-छोटी ही बना रही हूँ, ज़्यादा बड़ी नहीं है, मीडियम साइज़ की कचौड़ी बनाकर तैयार करेंगे और इसके पेड़े बनाकर तैयार कर लेते हैं। आप नाइफ़ की हेल्प से भी कट कर सकते हैं इसे। तो मुझे तो आदत है इस तरह से। तो लीजिए सभी पेड़े बनकर तैयार हैं। तो अब हम बेलना स्टार्ट करेंगे, लेकिन हम बेलन से नहीं बेलेंगे, इस तरह से अंगूठे वाली साइड से, हथेली से इस तरह से साइड जो इसकी साइड्स है ना उसे हमें फैलाना है, सेंटर से नहीं फैलाना। जो इसकी साइड्स है ना उन्हें फैलाएंगे और एक बॉल रख देंगे आलू की और इस तरह से फटाफट से इसे कवर करेंगे। आलू को नीचे प्रेस करते जाएंगे और ऊपर से इस तरह से कवर करके ना इसे इस तरह से घुमा देंगे। ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखिए इस तरह से। और जो एक्स्ट्रा आटा है उसे तोड़ देंगे। ये लीजिए कितना आसान है, देख रहे हैं ना आप। तो रखते हैं इसे साइड पर। इसी तरह से मैं आपको और दिखाती हूँ। ये देखिए हथेली से जो साइड्स है ना उन्हें हमें प्रेस करना है, सेंटर से नहीं। ये देखिए तो साइड हमारी थोड़ी सी पतली हो जाएगी। तो अब स्टफ़ करेंगे इसमें आलू और इसे फटाफट से कवर कर देंगे। आलू को देखो मैं सेंटर में उसे पुश कर रही हूँ ताकि वो अंदर चला जाए आटे के और अच्छी तरह से बंद हो जाए। तो इसे घुमाएंगे इस तरह से, ये देखिए, और तोड़ लेंगे। ये लीजिए, बस इसे भी साइड पर रखते हैं। तो एक और देख लीजिए, ये देखिए मैं साइड से दबा रही हूँ, सेंटर से नहीं, देख रहे हैं ना आप। और इजीली ये फैल जाता है, फ्लैट हो जाता है, बेलने की ज़रूरत नहीं है इसके बिल्कुल भी। फटाफट से आप ये काम कीजिएगा। और ऑयल देखिए मैंने साइड पर रख दिया है मीडियम फ्लेम पर गर्म होने के लिए, आप देख ही रहे हैं। तो ये देखिए फिर मैं इस तरह से घुमा दूंगी और ये देखिए इस तरह से आपकी जो कचौड़ी है ना, कभी भी नहीं फटेगी, कभी भी। तो लीजिए, चार कचौड़ी हमने तैयार कर ली हैं। अब क्या करना है हमें, अब एक पेड़ा उठाएंगे इस तरह से और इसे सेंटर से, अब देखिए चाहे आप दोनों साइड किसी भी साइड से लीजिए, सेंटर से हमें ये इस तरह से दबाना है। साइड हमारी बिल्कुल वैसी की वैसी ही आप देख रहे हैं ना, सिर्फ सेंटर से हमें दबाना है। पहले हमने साइड से प्रेस किया था और जब हमने फिल कर लिया है तो उसे सेंटर से प्रेस किया। ये देखिए साइड जो दीवार है ना, दीवार हमारी वैसी ही रहेगी। ये देखिए वो ऊपर उठी हुई है ना, वो वैसे ही रहेगी। ये देखिए चाहे आप बोर्ड के ऊपर इसे फ्लैट कर लीजिए, जहाँ आप इसे हाथों के ऊपर रख कर भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए तो मैंने सेंटर से इसे इस तरह से प्रेस किया है और साइड देखिए इसकी वैसी ही ऊपर खड़ी हुई हैं, उन्हें मैंने नहीं कुछ भी किया, तो उसे आप भी इसी तरह से रखिएगा। तो बहुत ही ज़्यादा फूल फूल कर हमारी कचौड़ी तैयार होंगी। और थोड़ी सी शेप इसकी राउंड कर दीजिएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। ये देखिए, ये देखिए सेंटर से देख रहे हैं ना आप, साइड से नहीं। तो लीजिए चार कचौड़ी हमारी बनकर तैयार हैं और ऑयल भी हमारा गर्म हो चुका है जितना हमें चाहिए। तो दोनों साइड आप देखिए बिल्कुल इक्वल है, तो आपको नहीं पता लग रहा ना कि गर्म है कि गर्म तो ऑयल है भी, कहीं से भी हमने जहाँ से बंद किया वो आपको दिखाई नहीं दे रहा। तो ऑयल हमारा बिल्कुल ठीक टेम्परेचर पर है, मीडियम फ्लेम पर मैंने गर्म किया है। तो डाल देते हैं इसमें, जितनी आएंगी उतनी डाल देते हैं अभी। तो देखिए आप बबल्स बिल्कुल हल्के हल्के हैं, बस इसी तरह से रखिएगा ऑयल को, क्योंकि हमें खस्ता कचौरी बनाकर तैयार करनी है ना। तो लीजिए, तो अभी घबराने वाली बात नहीं है कि बाहर की साइड दिखाई दे रही है, अभी ऑयल में नहीं गई है। अभी जैसे ही ये थोड़ी थोड़ी पकनी स्टार्ट होगी ना तो बीच में सेंटर में चली जाएंगी। तो ये देखिए हल्की हल्की खिसकती हुई सेंटर में चली गई है, देख लीजिए। तो इसे अब फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे, अब मीडियम से लो टू मीडियम कर देंगे और इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी कचौड़ी फूल रही हैं, ये देखिए, देख रहे हैं ना आप। तो ये तो तैयार हो गई हैं, तो निकाल लेते हैं इसे। कम से कम मुझे 12 से 13 मिनट लगे हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकते हुए। तो सभी कचौड़ियाँ हमारी फूल गई हैं। तो दूसरा बैच भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो ये देखिए ये भी कितनी अच्छी तरह से फूल रही हैं, देख रहे हैं ना आप। तो कोई भी कचौड़ी ऐसी नहीं है जो हमारी ना फूली हो। तो अच्छी तरह से इस तरह से आप बनाइएगा तो आपकी भी कचौड़ियाँ ज़रूर फूलेंगी। ये देखिए बिल्कुल पूरी की तरह फूल रही हैं। तो सभी कचौड़ियाँ हमारी तैयार हो चुकी हैं, आप देख ही रहे हैं कितनी ज़बरदस्त है। कलर भी देखिए कितना बढ़िया आया है। आप इसे इमली की चटनी के साथ खाएं, हरी चटनी के साथ खाएं, या जैसे मर्ज़ी खाएं, खाने में बहुत टेस्टी बनी है। तो मैं तो बनाने वाली हूँ इसकी चाट। तो क्या करते हैं, होल कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से सेंटर में।
देख रहे हैं ना आप, ये देखिए इस तरह बहुत ही क्रिस्पी बनी है, ये देखिए बिल्कुल खस्ता। तो मैं आपको चाट बना के दिखाती हूँ इसकी। तो मैंने ट्रे में रख ली है दो कचौड़ी इस तरह से होल करके। अब डालते हैं इसमें कटा हुआ प्याज। वो आपके ऊपर, आप इसमें कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। आप चाहे इसमें कटे हुए आलू भी डाल दीजिए, तब भी आपको अच्छी लगेगी। तो मैंने प्याज और टमाटर डाल दिया इसमें। तो अब डालते हैं इसमें कटी हुई हरी मिर्च और डाल देते हैं इसके ऊपर धनिया। बहुत ही मेरे में तो मुंह में पानी आ गया है। डालते हैं इसमें मीठी दही, तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे। ये देखिए इस तरह से चाट आप अपने हिसाब से कोई भी इसमें फ्लेवर दे सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, जो भी फ्लेवर आपको पसंद है इसमें ऐड कर सकते हैं। तो डालते हैं इसके ऊपर खट्टी मीठी इमली की चटनी। ये लीजिए, ये देखिए काफ़ी सारी डाल देते हैं, खाने में मज़ा आने वाला है। ये देखिए इस तरह से। तो थोड़ी सी मैं इसमें हरी चटनी भी डाल देती हूँ, थोड़ा और फ्लेवर बढ़ जाएगा। ये देखिए इस तरह से डाल देंगे। तो आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसी लगती है खाने के बाद। तो मुझे तो बहुत मज़ा आने वाला है। तो थोड़ी सी मैंने इसके ऊपर और दही डाल दी है, थोड़ा सा और इसके ऊपर इमली की चटनी डाल दी है। तो अब क्या करेंगे, धनिया और डाल देते हैं इसके ऊपर, थोड़ा लुक और अच्छा आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी सेव भुजिया भी डाल देते हैं। ये लीजिए, तो बहुत ही ज़बरदस्त हमारी कचौड़ी चाट बनकर तैयार हो, वो भी गेहूं के आटे की। ये देखिए लग रही है ना ज़बरदस्त, आ गया ना आपके मुंह में, मुंह में भी पानी। तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है।